भारत वर्ष, प्राचीन इतिहास और सभ्वेतावाला अद्भुत राष्ट्र चप्पे चप्पे पर पाउरानिक्ता और हर कदम पर दिख्ती अलग-अलग जीवन शेलिया सांस्कृतिक विविधताओं से परिपोन एक राष्ट्र में संपोन विश्व का दर्शन आधुनिक्ता के साथ पुरातंता का सह अस्तित्व, नवीन तम मशीनों के साथ पारंपरी कॉजार और बड़े पैमाने परुत पादन करती फैक्ट्रियों के साथ छोटे छोटे पारंपरी कॉजारों के साथ घर में ही हो रही कारीगरी से चलते कुटी रुद्योग ऐसी ही कारीगरी को अन्जाम देते कलावंतों का शहर है हरियाना का रेवाडी और इस रेवाडी में सदियों से चल्टा रहा है पीतल के बर्तन बनाने का कुटी रुत्योग भारत की ही तरहा रेवाडी का भी अपना इतिहास है महाभारत कालमेक राजा थे रेवत उनकी एक कन्या का नाम था रेवती जिसका विवाह भगवान श्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम से हुआ था राजा रेवत प्यार से अपनी बेटी को रेवा बुलाया करते थे अपनी लाडली बेटी के नाम पर उन्होंने एक नगर बसाया और उसका नाम रखा रेवा वाडी बीट्ते समय के साथ यही रेवा वाडी रेवाडी कहलाने लगा रेवाडी के दिहास में पीतल का द्याय दिल्ली के अंतिम हिंदू राजा हेम चंदर विक्रमादे त्याउर्फ हेमू के कारण जुड़ा में मूलताह यहीं के थे रेवाडी शहर के कुतुबपुर इलाके में अभी हेमू की हविली शान से अतीद की कहानी कहती है हेमू ने रेवाडी में पीतल की तोपे बनाने का काम शुरू किया था उस समय पीतल की तोपे युद्ध जीतने की गारंटी मानी जाती थी रेवाडी की सीमा राजस्थान से सटी हुई है स्वाभाविक है कि सूरज की तपन और धूल भरी आंधियां जेरते हुए यहां पानी की भायंकर कमी हो जाती है पानी की इसी कमी को पूरा करने के लिए जल भंडारंड जरूरी था इसके लिए तोपों से बचे खुचे पीतल के टुकणों से तरह तरह की पानी भरने के बरतन बनाये जाने लगे रेवाडी से सटी राजस्थान के रियासत खेतड़ी में ताम्बे की खाने थी इसलिए कच्चे माल की कोई कमी नहीं थी देखते ही देखते रेवाडी में बने पीदल के बर्तन दूर दूर तक जाने लगे सन 1556 में पानीपत की दूसरी लड़ाई में हेमू की हार के बाद रेवाडी उतनी महत्य पून तो नहीं रही लेखिन यहां पीदल कारोबार की यात्रा अन वरत चलती रही तोप की जगह पीतल के बरतन और सजावटी सामान का उत्पादन प्रमुख हो गया धीरे धीरे रेवाडी को लोग पीतल नगरी के नाम से चानने लगे सदियों से चल रहे पीतल के कारोबार ने रेवाडी को एक खास शक्सियत दी है इस शक्सियत से परिचय तब और गहरा हो जाता है जब आप चोड़ी सडकों से होते हुए अचानक उन बेतर तीब और तंग गलियों में प्रिवेश करते हैं जहां ठक ठक की लगातार आवास से आपका वास्ता पढ़ता है यहां न कोई लंबी चोड़ी कारिशाला है और न भंडारन के लिए उचित क्षेतर फल वाली जगा मगर प्रतिबध तथा मजबूत इरादे वाले कारिगरों के संकल्प के चलते ये कमियां छिपसी जाती है खास तरह का काम या कारोबार करने वालों को भारत में एक खास जाती के रूप में पहचाना चाता रहा है स्वाभाविक रूप से इन पीतल के कलाकारों की जाती भी ठठेरों की है मगर मोल रूप से ये ठठेरे रेवारी के नहीं हैं बलकि इन्हें इसी कारोबार के लिए राजस्थान से लाकर बसाया गया था जब इनकी कारीगरी फलने भूलने लगी तो कुछ अन्ने जातियां भी इस कारोबार से चुड़ गई लेकिन इस पेशे की कारीगरी तो मौलिक रूप से ठठेरों की ही है ये अपने काम से इतनी सहजिता के साथ जुड़े हैं कि इन्हें इसके लिए अलग से किसी स्थान विशेश की आवशक्ता नहीं जहां ठठेरों का पूरा परिबार रहता है वहीं की कारीगरी भी चलती रहती है कारीगर और उसकी कारीगरी के बीच एक भावनात्मक रिष्टा होता है ये रिष्टा अभ्यास की साथना से सुन्दर परिणाम के रूप में सामने आता है मगर इस परिणाम के आर्थिक फल पर इनका अधिकार बहुत कम होता है पीतल की कमाई का एक बड़ा हिस्सा बिचौलियों के पास चला जाता है जिनकी भूमी का निर्मान प्रक्रिया के पहले से ही शुरू हो जाती है पीतल का बरतन बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए होता है कच्चा माल और कारिगरों के सामने ये कच्चामाल पीतल के गोले के रूप में आता है पीतल के इन गोलों को कारिगरों के शब्दों में पीतल का लड़ू कहा जाता है पीतल के लड़ू की कीमत संख्या में नहीं बल्कि मात्रा के रूप में आकी जाती है यही कारण है कि इसे तॉल कर बेचा और खरीदा जाता है पीतल के लड़ू कारिगरों के पास सीधे सीधे इनके निर्माताओं से नहीं बलकि बिचॉलियों के माद्यहम से आते है उपर से देखने में पीतल के लड़ू भले ही साफ सुत्रे लगते हो मगर कारिकरी के हिसाब से इन में कई तरह की अशुद्धियां मौजूद होती है यही कारण है कि लड़ूं को देहकती भटी में डाला जाता है बरतन बनाने का काम भटीओं से ही शुरू होता है अधिक तापमान पर पीतल के लड़ू आग के गोलों की तरह दिखने लगते हैं ऐसे में इन्हें एक मशीन के जरीए बाटी के आकार में बदल दिया जाता है इसे बुली बनाना भी कहते हैं पीतल की बाटी बन जाने के बाद इन्हें एक खास तरह की मशीन पर ले जाकर बेला जाता है इस बेलन के बाद जो आकार बनता है वो आवशकता के हिसाब से अब भी परयाप नहीं होता है यही कारण है कि उन्हें बड़ा आकार देने के लिए एक बड़ी मशीन पर बेला जाता है और ऐसा करते हुए इन्हें बड़ी-बड़ी चादरों में बदल दी आ जाता है इन चौकोर चादरों के उचेत कटाई छटाई की जाती है भविश्य में बनाई जाने वाले बतनों के हिसाब से ही उन चादरों की सटी कटाई की जाती है इसके लिए परियाप्त आकलन शमता तथा अनभौ की आवशकता होती है आवशकता की नुसार कटाई हो जाने के बार ढ़लाई का काम शुरू होता है धलाई कार्थ यहां इन चादरों को मन्चाहा कार देना होता है ये काम बड़े छोटे कई तरह के हतोडों और अन्युपकरणों के माध्यम से किया जाता है हतोडों की चोट सटीक जगह पर और सही तरीके से हो इसके लिए गहरे अभ्यास की जरूरत होती है आम तोर पर बरतनों के तीन भाग होते हैं जिनहें किनारी, पेंदक और महला कहते हैं मन माफिक आकार मिलचाने के बाद बड़ी चुनोती होती है अलग-अलग हिस्सों को एक साथ जोड़ना इसके लिए बड़ी ही कुशलता से अलग-अलग हिस्सों की वेल्डिंग की जाती है इसके बाद बरतन अपने स्वरूप में आ जाता है अब इसे हम पहचान सकते हैं लेकिन अभी भी इसमें कई काम बाकी होते हैं वेल्डिंग के बाद बदरंग हुए बरतन को असली रंगत में लाने के लिए उन्हें तेजाब के हवाले किया जाता है फिर इन्हें इमली के पानी में डुबोया जाता है इस प्रक्रिया को एक दो बार नहीं बल्कि कई बार दोराया जाता है धुलाई की इस प्रक्रिया से बार-बार गुजरने के बाद बरतन तो साफ हो जाते हैं लेकिन अब भीन में चमक नहीं होती चमक पैदा करने के लिए इन्हें एक मशीन पर देजी से घुमाया जाता है घुमते बरतनों को कारिगर एक खास तरह के काघस की मदद से रगरता है कठिन और लंबी घर्षन प्रक्रिया के बाद ये बरतन सोनी की तरह दमकने लगते हैं ये चमकदार बरतन वैसे तो तयार दिखते हैं लेकिन अब भी इनमें बाजार को आकरशित करने की एक खासियत नहीं होती है और ये हैं इन बरतनों पर सजावट का काम यह काम निर्मान प्रक्रिया का बेहद महत्वपून अंग है और कारीगरी की मन्जिल का आखिरी पड़ाव भी जिस तरह कोई सुनार अपने गहनों को बेहद छोटे छोटे हतोडों की मदद से हौले हौले चोट देकर उन्हें आकार देता है ठीक उसी बारीकी के साथ इन कारीगरों के हाथ इन बरतनों पर डिजाइन की लड़ी पिरोते हैं इस प्रक्रिया को बीटिंग कहते हैं बीटिंग के बाद शांदार डिजाइन वाले बरतन अब पैकिंग और बिकने के लिए पूरी तरह से तयार हो जाते हैं पीतल के बर्तनों की कारीगरी यहां पूरी हो जाती है और यहां से शुरू होती है इसके बाजार की कहानी कारीगरी के ये कलावंत सिर्फ अपनी कारीगरी से ही वास्ता रखते हैं बाजार के जोड घटाव से इनका लगभग अलगाव ही रहता है उपर से तॉल की बाजीगरी भी इनकी कारीगरी की कीमत पर प्रती किलो 10 से 15 रुपए की चपत लगा जाती है कारीगरों की व्यथा कथा बड़ी लंबी है विचौलियों की मौझूद्धियन की कारीगरी की प्रवाह को स्वचंद नहीं बहने देती पीतल का कारोबार देश के अन्य हिस्सों में भी है जहां ये फखल फूल रहा है लेकिन हर्याना की इस पीतल नगरी की मर्म भेडी शिकायत है कि इसकी पहचान लगातार खोती जा रही है इस संबन में सरकारी और गैर सरकारी दोनों तरह की प्रोथसाहन की बड़ी जरूरत है पचास साल पहले यहां पे कम से कम पांच जार घरों में पीतल का काम होता है और धीरे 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 यहां का काम खतम हो गया जगादरी में जब कुछ भी नहीं था जब यहां काम होता है और जगादरी आज जगादरी और मुरादाबाद बहुत रिवाडी से आगे बढ़ गया है और रिवाडी पीछड़ती जा रही है हर साला ब्याँ मुश्किल से सो गर काम नहीं करते हैं रिवाडी के पीतल उद्यों को सबसे बड़ी चुनोती बाजार में मौजूद अलुमिनियम तथा स्टील के बर्तनों से मिरती है क्योंकि ये बर्तन सस्ते होते हैं हाला कि पीतल के बर्तनों की यदि खूबियां देखी जाए तो इनके सामने अलुमिनियम और स्टील के बर्तन कहीं नहीं ठहरते एक तो पीतल के बर्तन में खाना खाना या पानी पीना स्वास्तिके दृष्ट कों से लाबदायक होता है वहीं दूसरी और पीतल के पुराने बरतनों की कीमत भी बेहतर मिलती है यानि पांस साल बाद आज आज आप कोई नई के परात या टोकनी यसी ये ले जाते हो ये आज की डेट में आपने खरीदी और पांस साल बाद जब आप इसको लेके आओगे तो जिससे ज़्यादा की ही आपकी बिग जाएगी रेवानी के पीतल उद्योग की एक बड़ी परिशानी है पुराने आज़ारों का प्रियोग ये आज़ार सालों से बिना किसी सुधार के यूं ही चल रहे हैं कारीगरों के घरों में इन आज़ारों की खट-पट नजाने कितने वर्षों से चली आ रही है जबकि तक्नीक और प्रध्योगी की तेजी से बदल रही है पुरानी तक्नीक होने के कारण काम में महनत बहुत लगती है इसके चलते काम करने वाले इसमें नहीं आना चाते ठठेरा संग के प्रधान की शिकायत है कि इस कारोबार में जितनी महनत है उसकी तुलना में लाब बहुत मामूली है ऐसे में इस पेशिक का अकर्शन खत्म हो रहा है तीस बरस पहले इस कारोबार की चमक के आगे सरकारी नौकरी का अकर्शन भी भीगा था लेकिन लगातार सिमट तेस कारोबार की बदहाली से परिशान कई ठठेरे अब अतीत में सरकारी नौकरी छोड़ने के अपने फैसले पर पच्ताते हैं अगर मैं उस समय सर्दिश कर रहा होता है तो आज मैं इस ठटेरे के समाज के वड़बड के तर्दचर निकल जाता है तंग गलियों और सिम्टे हुए खरों में चलती स्कारी करी के काराण पूरे महले में हमेशा खट-खट होती रहती है आवासिय महले में ये ध्वनी प्रदूशन कई बार असहनिय हो जाता है ऐसा नहीं है कि इस समुक्ति पाने के लिए कभी कोई प्रयास नहीं हुआ प्रयास तो हुआ लेकिन उस प्रयास पर पूंजी पतियों की नजर गड़ गई इन कारिकरों के लिए ब्रास मार्केट के नाम से एक बाजार बनाया गया था लेकिन विडम बनाया सी कि यहां पीतल के कारिकरों को जमीन का एक छोटा सा टुकड़ा भी नहीं मिला इस चलावे के साए तले ठटेरों की अगली पीड़ी भी जैनी महसूस करती है इनकी नई पीड़ी को मौके की गुन-गुनी धूप चाहिए और नए पेशे का शामियाना हम यह काम क्यों करें? हमारे पहले से चलते आरे ताओ जी, दादा जी यह काम करके कुछ नहीं मिला दिन बार काम करते करते दोसों की मज़दूरी होती है पीतल की इस कारिकरी में बच्चों और युवाओं को अपना कोई भविशे नहीं दिखता इस पेशे में अभाव का जो अधिरा चाया है उसके चटने की उन्हें कोई उमीद नहीं ऐसे में उनकी नजर किसी ऐसे पेशे की तलाश में है जो आर्थित मोर्चे पर मस्बूत भी करे और सामाजिक हैसियत भी दिलाए पीतल के कारिगरों के बीच कई गयर सरकारी संगठन काम कर रहे हैं उन्हें भी लगता है कि यहां समस्याएं बहुत हैं कारोबार के लिए पर्याप्त पूंजी नहीं है उचित कारिस्थल या कारेशाला की नितांत कमी है और सबसे बड़ी चुनोती हैं इन कारिगरों के लिए बाजार की सिमठ्ती संभावनाएं इसके लिए विशेश प्रयास किये जा रहे हैं विशेश रूप से हम लोग के जो ठठेरों की जो कारिगरी कोशल है उसमें तक्निकी विकास कराते हुए इनकों बाजार की संभावनाएं तलास और ऐसा कारिगर पंचायत कर भी रही है देश के दूसरे इंश्टों में तरी बार हम लोग नैस्नल लेवल पर एक्जिविशन कराते हैं जो अच्छे कलाकार हैं उनको राष्ट पत्यवार के लिए भी भेज़ते हैं इस तरह का परियास राष्टी कारिगर पंचायत कर रही है और भविश में हम रिवारी के ठठेरों के लिए भी इसी तरह से आगे बड़ेगे रेवारी के पीतल उद्योग में काम करने बाले कारिगरों की परेशानियों की सूची बड़ी लंगी है लेकिन यहाँ कुछ ऐसा भी है जो नहीं सुकून देता है अपने ही घर में अपने परिवार के साथ काम करने की सुविधा कारिगरों को कहीं और नहीं जाने देती हमारा काम बहुत अच्छा है हम परिवार के साथ रहते हैं, परिवार के साथ काम करते हैं लेकिन हमने देखा कि कुछ सालों से, कुछ सालों से देख रहे हैं इस काम में मम्लाव हम तरक्की तो नहीं कर रहे हैं और मधलब गर्थी तरफ जा रहे हैं तो इस सुनवाई नहीं है पहले हमको टैम में जो शुट नालीस के बाज यसे हमारे बाप वो अपिताजी पो गएड़ बताते थे हमको कोटा मिलता था ज़ा कार की तरफ से अपनी तमाम मुश्किलों के बावजूद रेवारी के ठठेरों ने उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा है उनका समाझ अपने सीमित संसाधनों के बीच आने वाली पीड़ियों के लिए उम्मीदों का एक नया संसार ढोँब रहा है इस संसार के उम्मीदों में प्रधान मंत्री के स्किल इंडिया कारिक्रम की एक नई रोशनी दिखाई दी है आशा है कि इन कारिगरों की सिंदगी में स्केल इंडिया जैसे कारिक्रमों की माध्यम से वो दिन भी आएंगे चब इन के पास अपनी पर्याप्त पूंजी होगी उचित कारिशाला होगी, शानदार बाजार होगा और विजोलियों से बूरी तरह मुक्त अपना कारोबार होगा उम्मीदों की इसी रोश्णी में नहाने की कलपना करते हुए रेवाडी के पीतल कारिगर अपनी लै ताल बनाए हुए है वियने ताहा मैया पावना बरोसे प्योलियों झाल बनाए हुए हुए है